हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Vivo Y thirty three S device के अंदर आप इनकमिंग कॉल vibration setting कैसे करें। तो सो फ्रेंड्स, इनकमिंग कॉल पे जैसे होता है आप अपने फ़ोन पे vibration लगा लेते हैं। तो सो जैसे आपको रिंग अगर नहीं सुनाई देता है, आप कहीं भीड़ में हैं या ड्राइव कर रहे हैं, ड्राइवर कर रहे हैं, तो आपको नहीं सुनाई देता है, तो सो आप क्या करते हैं, vibration लगा लेते हैं ताकि आपको जेब में है झंझनाहट होती है तो सो आपको पता लग जाता है कि हाँ मेरे फ़ोन पे कोई फ़ोन आ रहा है। तो सो vibration setting काफ़ी अच्छा होता है, क्योंकि उससे फ़ायदे भी होते हैं कि आपको फ़ोन उठाने रिसीव करने में काफ़ी मदद मिलती है, क्योंकि आपको जब भी नहीं पता लगता तो सो आपके उसकी झंझनाहट से आपको फ़ोन का रिंग जो है पता लग जाता है। तो सो चलिए हम आपको बताते हैं आपको कैसे अपने फ़ोन में vibration setting करना है। तो सो फर्स्ट नंबर में आपको अपने setting में जाना है। तो सो आप देख रहे हैं मैं setting को क्लिक कर लिया हूँ। setting में कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा आपको। तो सो यहाँ पे आप देख रहे हैं नीचे आ जाना आपको, यहाँ पे आपको मिलता है साउंड का ऑप्शन। आप देख रहे हैं आपको साउंड का ऑप्शन मिल रहा है, तो आप देख इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर साउंड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा आपको। तो सो यहाँ पे मिल रहा है आपको vibrate फॉर calls, आपको मिल रहा है vibrate फॉर calls. तो सो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, never vibrate, always vibrate, vibrate first then ring. तो सो इसमें से आप तीनों में से आपको सेकंड नंबर को ही यूज करना है, क्योंकि ये जब तक आपका फ़ोन पे रिंग बजेगा तब तक आपका फ़ोन vibrate करेगा। और यहाँ अगर फर्स्ट नंबर पे ऑन कर देते हैं तो सो आपका vibration जो है वो ऑफ हो जाएगा, आपके फ़ोन पे vibration नहीं चलेगा। और जो यहाँ पे थर्ड नंबर पे आपको मिल रहा है, इस पे क्या होता है, आपको फर्स्ट नंबर में ही vibration करेगा, एंड में नहीं, बीच में नहीं करेगा, एंड में नहीं करेगा। जैसे आपके फ़ोन पे फ़ोन आएगा शुरू में ही vibration करेगा, इसके बाद बंद हो जाएगा फिर। तो सो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा है यहाँ पे सेकंड नंबर पे। तो फ्रेंड्स इसी को यूज करें, क्योंकि जब तक आपका रिंग बजेगा तब तक फ़ोन आपका vibration करता रहेगा। तो सो फ्रेंड्स ऐसे आप अपने फ़ोन में vibration setting कर सकते हैं। इसके बाद हम बैक हो जाते हैं। अब आज नीचे मिलता है आपको नोटिफिकेशन vibration. अगर आप अपने नोटिफिकेशन पे vibration यूज करना चाहते हैं तो सो कर सकते हैं। तो सो इसमें आपको कैसे होगा, क्योंकि आप जैसे आपके फ़ोन पे कोई मैसेज आता है या आपके फ़ोन पे कोई नोटिफिकेशन आता है सो आपको नहीं पता लगता, तो सो उस पर क्या करना, आपको नोटिफिकेशन vibration को ऑन कर देना है। तो सो फ्रेंड्स आपका जैसे कोई मैसेज आया या वाइब्रे क्या नाम नोटिफिकेशन आया तो सो उस पर भी आपका फ़ोन vibration करेगा। तो सो सिंपल आपको ऐसे इसको ऑन कर लेना है। तो सो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन और vibration और vibrate फॉर calls को यूज कर सकते हैं। तो सो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर लें, शेयर कर लें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो सो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।